नमस्ते साथियों, मैं हूं उदयपुर से एडवोकेट Mukesh Kumar gopawat. आज हम बात करेंगे एग्रीमेंट, यानी कि पैसा उधार लेने के बदले एग्रीमेंट किया। यानी आज का जो मेन टॉपिक है उस टॉपिक ये है कि एक व्यक्ति को पैसों की ज़रूरत थी, वो दूसरे व्यक्ति के पास गया कि मुझे पैसों की ज़रूरत है, तो उसने कहा कि भाई मैं तुझे पैसे तो दूंगा, बदले में तुझे मुझे ज़मीन का एग्रीमेंट करना होगा, जब तू पैसा देगा तब एग्रीमेंट कैंसिल माना जाएगा। इस प्रकार से एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को फंसा देता है और बाद में वो बोलता है कि अब तो मैं पैसा नहीं लूँगा, यानी ज़मीन ही लूँगा। यानी जिस बात को समझिए, ए व्यक्ति को पैसे की ज़रूरत थी, वो बी व्यक्ति के पास गया कि भाई मुझे पचास हज़ार की ज़रूरत है, ठीक है ना। तो बी ने बोला कि भाई तू पचास हज़ार रुपये तो ले जा, <clears throat> बदले में तेरी ज़मीन का एग्रीमेंट मेरे नाम पे करना पड़ेगा, मुझे ज़मीन नहीं चाहिए, अगर तू पैसे नहीं देगा तो मैं इस एग्रीमेंट का उपयोग करूंगा। फिर क्या होता है कि जब ए बी को पैसा देने लगता है तो बी मना कर देता है। बी बोलता है कि नहीं, मैंने तो ज़मीन खरीदी है, ज़मीन के बदले पैसे दिया है, अब मुझे ज़मीन के नाम की registry कराओ। तो ए व्यक्ति के पास कानून में क्या रेमेडी, यानी कानून से क्या उस बी के ने जो एग्रीमेंट कराया है उसको वो कैंसिल करा सकता है या नहीं करा सकता है, ये इस वीडियो में समझेंगे। ज़्यादातर जो ज़मीन के लालची लोग होते हैं वो गरीब लोगों को क्या करते हैं, पैसा देते हैं, पैसे के बदले पैसा ब्याज पे देते हैं और फिर क्या करा लेते हैं, एग्रीमेंट करा लेते हैं। और एग्रीमेंट के बाद वो क्या करते हैं, लंबे समय तक तो ब्याज भी लेते रहते हैं, पैसा भी लेते लेते रहते हैं और बाद में उस व्यक्ति की ज़मीन को ले पैसा डालते हैं या फिर कोर्ट में मुकदमा करके उसकी ज़मीन को लेना चाहते हैं। तो इस ए व्यक्ति को कानून के द्वारा क्या सुरक्षा प्राप्त है, ये इस वीडियो का मेन अपना हाँ ए या मेन उद्देश्य यही है। देखो, एग्रीमेंट में मैंने कई सारे वीडियो बना रखे हैं। वीडियो चालू करने से पहले मैं आपको बात बता देता हूँ कि आपको एग्रीमेंट के संबंध में कोई भी समस्या है तो आप आपके पास कोई भी गौशाला हो उसमें पाँच सौ रुपये डालकर मुझसे बात कर सकते हैं इस नंबर पर। और अगर क्या आपके पास कोई गौशाला नहीं है तो तीन सौ रुपये मेरे इस नंबर पर डाल गूगल पे करके आप या पेटीएम करके मुझसे बात कर सकते हैं। या आपको कोई मुकदमा चल रहा है, कोई कानूनी सलाह चाहिए तो भी आप मुझसे बात कर सकते हैं। अब जो मैं बात कर रहा हूँ कि ए का जो एग्रीमेंट करा लिया बी ने, अब ए चाहता है कि वो एग्रीमेंट कैंसिल हो, या ए के परिवार वालों को बाद में पता चला कि पिताजी तो ये काम करके आए या भाई करके आया, अब उसको कैसे कैंसिल कराएं। और ये बी के पास जाते हैं, बी बात सुनने को भी तैयार नहीं और बी के चेहरे पर एक अहंकार की हंसी होती है कि तुम क्या कर लोगे, मेरे पास तो एग्रीमेंट है। तो आज इस हंसी को अपन आंसू में बदलेंगे, ठीक है ना। कैसे बदलेंगे? जो एग्रीमेंट किया है वो एग्रीमेंट ही आपका तोड़ है। सबसे पहले अपने को स्टोरी को समझते हैं कि आदमी कितना भी होशियार हो कहीं ना कहीं चूक जाता है। तो जब आदमी ए जो स्टाम्प, आपको क्या क्या देखना है, ए एग्रीमेंट करने के लिए स्टाम्प लाया होगा, तो क्या स्टाम्प वो एग्रीमेंट के लिए लाया या वो सिंपल लिखा पढ़ी के लिए लाया, या वो पैसा उधार लेने के लिए लाया। अगर एग्रीमेंट के लिए पैसा उधार नहीं लाया है और सिंपल लिखा पड़ी और पैसा उधार करने लाया तो एक आपके पास एक ही आधार मिल जाएगा। दूसरा, उस एग्रीमेंट की कॉपी है जहाँ से उसने नोटरी कराई है, वहाँ से आप उस एग्रीमेंट की कॉपी ले सकते हो। अगर आपके पास एग्रीमेंट की कॉपी है तो उसमें देखिए कि गवाह कौन है, उन गवाह जैसे एक है दो है तो उन गवाह से मिलिए, ठीक है। वो क्या कहते हैं, वो आदमी हमेशा गवाह बी के होंगे, और गवाह कैसे टूटेंगे ये भी इस वीडियो में मैं आगे आपको बताऊंगा। तीसरी चीज़ जो आपको देखनी है कि पैसा कैसे दिया, रोकड़ दिया या चेक से दिया यानी किसी यूपीआई मोड से दिया, तो ये चीज़ सारी भी पता चलेगी। या और चौथी चीज़ जो आपको उसमें मेन देखनी है कि एग्रीमेंट की शर्तें क्या है। यानी कई बार जो बी होता है वो सबसे बड़ी गड़बड़ ये करता है कि वो कब्जा अपना बता देता है कि मेरे पास कब्जा है, जबकि उसके पास कब्जा नहीं होता है। तो कब्जा नहीं है इसका मतलब ये हुआ कि एग्रीमेंट उसने कुछ ना कुछ गड़बड़ किया, तब कब्जा क्यों नहीं लिया। फिर जो पांचवी चीज़ अपन देखते हैं, क्या एक है किसी परिवार के सदस्य के उस पर सिग्नेचर है, या वो पैसा उसने किस काम के लिए लिया, ऐसी कोई बातचीत है या नहीं है। तो ये सारी बातचीत देखने के बाद अपने को पता करना पड़ेगा कि वास्तव में गड़बड़ कहाँ हुई है और किस प्रकार से उसको सुधारना है। अब मान लो आपके पास एग्रीमेंट की कॉपी नहीं, तो सबसे पहले तो कॉपी इसके पास पड़ी है, नोटरी वाला भी आपको नहीं दे रहा है, तो उस एग्रीमेंट की कॉपी कैसे लेनी है, उसके लिए क्या करना चाहिए। एक को ए के साथ जो धोखाधड़ी हुई है, जिस प्रकार से धोखाधड़ी हुई है, उसकी एक सिंपल सी रिपोर्ट लिखनी है थाने में। कहाँ लिखनी है? थाने में रिपोर्ट लिखनी है कि साहब मेरे साथ इस प्रकार धोखाधड़ी। तो थाने वाले क्या करेंगे, बी से एग्रीमेंट की कॉपी मिलाएंगे, वहां से आप कॉपी दे सकते हो। पर जनरली क्या होता है कि बी जो होता है वो पैसे वाला व्यक्ति होता है, क्योंकि ये तो बेचारा गरीब है तभी तो पैसा लेने गया था। तो वो पुलिस वाले को भी हो सकता है कि इस प्रकार से मैनेज कर ले, या पुलिस वाले को अपनी कॉपी नहीं दे और पुलिस वाले इनके पक्ष में बात करने लग जाए। तो ऐसी परिस्थिति में आपको एसपी साहब के पास जाना चाहिए। वहां से भी काम नहीं हुआ तो आपको कोर्ट में एक परिवाद करना चाहिए। परिवाद मतलब कोर्ट में आपको एक मुकदमा दर्ज करवाना है कि मेरे साथ इस प्रकार की धोखाधड़ी। ये चाहे तो ये मुकदमा ए करा सकता है, ए नहीं करा सकता तो उसकी पत्नी भी करा सकती है कि मेरे पति के साथ इस प्रकार धोखाधड़ी हुई, उसका पुत्र भी करा सकता है। ए अगर मर भी गया तो उसकी पत्नी पुत्र कोई भी करा सकता है उसके परिवार के सदस्य कोर्ट में मुकदमा। उस कोर्ट में जो आप मुकदमा कराओगे वो चार सौ बीसी और चार सौ छः का मुकदमा होगा, नहीं ना। और अगर चार सौ सतसठ फोर सिक्सटी एट I P C का, इसमें सात साल से ज़्यादा सजा का प्रावधान है। तो जैसे आप कोर्ट में मुकदमा दर्ज कराओगे तो फिर मुकदमा में एफ I R कटेगी, एफ I R कटेगी तो फिर बी से इस चीज़ की कॉपी ली जाएगी, फिर पुलिस वाले को इनके एग्रीमेंट की कॉपी लेनी ही पड़ेगी मजबूरन में। तो इस प्रकार से आपके पास एग्रीमेंट की कॉपी आ गई। अब एग्रीमेंट की कॉपी आने के बाद उसकी शर्तें को आप पढ़िए। जैसे जैसे आप शर्तें पढ़ोगे, एक एक शर्त को बार बार आपको पढ़ना है। कैसा पैसा दिया, किसके सामने दिया, नोटरी कब करे, स्टाम्प कौन सी तारीख को खरीदा, आपने वापस उसको रिटर्न पैसा कभी कोई ब्याज दिया तो कैसे दिया। जब आपने एग्रीमेंट करा लिया था और आपने उसको रिटर्न पैसा वापस दिया तो फिर रिटर्न पैसा देने का आपके पास अगर सबूत है तो फिर एग्रीमेंट अपने आप में एग्रीमेंट था ही नहीं, फिर आपने रिटर्न पैसा वो किस खाते में दिया? भाई एग्रीमेंट जमीन बेचने वाला के वापस थोड़ी ना पैसा देता है। तो ये बात भी आपको साबित करनी पड़ेगी। तो इस प्रकार से आपके पास एक प्रकार का एक डॉक्यूमेंट आ जाएगा कि भाई वास्तव में हुआ क्या था, एफआईआर भी आपको दर्ज हो जाएगी। फिर रहा एग्रीमेंट को कैंसिल कराने के बाद, अब जो आप एग्रीमेंट को बार बार पढ़ोगे या जो घटना घटित हुई, जो गवाह है, जिस प्रकार से पैसे दिए, जो जमीन आपके पास है, जमीन किस प्रकार की बेची, थाने में पूरी इंक्वायरी उसकी चलेगी। उसके बाद आपको क्या करना है, उस एग्रीमेंट को कैंसिल कराना है। कैंसिल कराने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो बी को एक नोटिस देना है ए के द्वारा या ए के परिवार के सदस्य के द्वारा कि साहब इस जमीन में जो हमने बेची नहीं थी, हमने तो ब्याज पे आप पैसे आपसे उधार लिए थे, उसमें से इतने रुपए मैंने दे, दे चुका हूँ, आपने जो dhokhe se agreement karaya है उस एग्रीमेंट को कैंसिल माना जाए, वो पैसा मैं आपको देने को तैयार हूँ या इतना पैसा दे चुका हूँ, अब कोई बकाया नहीं है, जो बकाया है वो तो बकाया बारे में लिख दे। और उस एग्रीमेंट को आप कैंसिल कराने के सात दिन में उसको नोटिस देवें कि सात दिन में असल एग्रीमेंट मुझे लौटा देवे, फिर भी वो नहीं लौटाएगा, ऐसा नहीं है एक साहूकार लौट दो। तो फिर आपको एग्रीमेंट कैंसिल कराने का कोर्ट में मुकदमा करना है। अब थाने से जो आपको कॉपी मिल गई वो कॉपी लगानी है, और जो जो घटनाएं आपके साथ हुई उन घटनाओं को आपको विस्तृत में बताना है किस प्रकार से एग्रीमेंट को मेरे साथ धोखा किया गया और एग्रीमेंट को किस प्रकार से कैंसिल कराना। जिस व्यक्ति ने एग्रीमेंट कराया है उसको आपको पक्षकार बनाना है, और जो गवाह है उन गवाहों से भी जिरह की जाएगी, उनसे पूछा जाएगा। तो ज़्यादातर जो गवाह होते हैं वो देखते हैं अपन कौन लफड़े में फंसे तो हो सकता है वो मना कर दे या वो कोई ऐसी बात बोल दे, क्योंकि तीन व्यक्ति हो गए, एक तो गवाह हो गया, दो हो गए, एक क्या कह रहा, दूसरा क्या कह रहा, तीसरा क्या कह रहा, उसमें भी चक्कर पड़ जाता है। एक बात और बता दूं मैं, अगर आपका मामला आप साबित कर पाते हैं, ये साबित कर देता है कि एग्रीमेंट वास्तव में धोखे से हुआ है, तो आप एग्रीमेंट को कैंसिल कर सकते हो। आपके साथ इस प्रकार की घटना हुई और आप मुझसे बात करना चाहो तो इस नंबर पर आप मुझसे बात कर सकते हो। फिर जो बात बताता हूँ मैं, देखो कभी कभी आपको भी अंगुली टेढ़ी करनी पड़ेगी, है ना, टेढ़ी किए बिना अंगुली मामला जमेगा नहीं। तो टेढ़ी कैसे करनी है, ए के पास ए ने जिस जमीन का एग्रीमेंट किया उसके दो पुत्र हैं, ठीक है, सी और डी। ए ने क्या किया, पूरी जमीन को बी को दे दिया, ठीक है। अब क्या कानून में ए को पूरी जमीन देने का अधिकार था? अगर ये जमीन ए के पिता की है तो कानून में सी और डी का भी हक है, तो बिना सी और डी के हस्ताक्षर से बी को जमीन नहीं दी जा सकती। ऐसी परिस्थिति में क्या करना चाहिए, सी और डी को एक अलग से मुकदमा करना चाहिए कि साहब हमारे पिताजी की जमीन हमारे पिताजी के नाम बोलिए, दादाजी की जमीन हमें अलग से हिस्सा दो, तो एक बटा तीन हिस्से में दिए आ जाएंगे, एक बटा तीन हिस्से में ये आ जाएंगे, एक बटा तीन हिस्से में ये आ जाएगा। तो इस प्रकार से जितने बच्चे बच्ची हैं उन सबके हिस्से हो जाएंगे। तो फिर जो पूरी जमीन जो लेने का प्लान बना रहा है उसमें तो ये एक बटा तीन ही आएगी, इसकी एक बटा तीन भी आएगी नहीं। जब एक बटा तीन मान लो इसने एग्रीमेंट किया तो एग्रीमेंट का पालना करेगा, तब आप ये दावा साथ में लगाना साहब हमारा हिस्सा कौन बेचने वाला। फिर आप इसको बंटवारा करा दीजिए, ये जमीन है रोड पे और बी साहब आपको यहाँ पूरी लेना चाहते हैं। अब क्या ए सी कहता है कि मैं तो यहाँ से लूँ, इस प्रकार से बातें करूँ, कोई एक कहता है इस प्रकार से करूँ, ये झगड़ा सालों साल चलता रहता है। तो बी का पैसा भी फंस गया और जमीन भी नहीं आ रही, तो बी फिर कुछ समय बाद हो सकता है कुछ समय बाद वो सरेंडर हो जाए, यानी कि जो गलत व्यक्ति है वो सरेंडर हो जाए। वीडियो बनाने का उद्देश्य ये नहीं है कि कानून में लोगों को उलझाना। वीडियो बनाने का मूल उद्देश्य ये है कि जो कानून में, कानून की सहायता से जो लोग कानून को अपनी ढाल बनाकर या अपना हथियार बनाकर दूसरों को ठग रहे हैं, उन लोगों के विरुद्ध कार्रवाई की जाए। यही मेरा मेन उद्देश्य है। इसका ये बताने का उद्देश्य नहीं है कि कोई आपके एग्रीमेंट कराए तो आप उस प्रकार से उसको उलझाएं, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ए के साथ जो धोखाधड़ी हुई है उसके दो मुकदमे हो गए। एक तो हो गया थाने में एफ आई आर कटाने के बाद, चाहे वो थाने में कटा हो, एस पी कटा हो या फिर कोर्ट से कटा हो। दूसरा आपको हो गया एग्रीमेंट कैंसिल का। और मान लो कोई व्यक्ति बाद में झगड़ा करता है, धमकी देता है, तो उसके धमकी का एक थाने में अलग से रिपोर्ट दो। थाने वाले अगर उसको पाबंदी करते हैं, एस डी एम साहब के यहाँ पर भी आप रिपोर्ट दे सकते हो कि साहब ये धमकी दे रहा है कि ज़मीन पर खाली कर दूंगा, ज़मीन तोड़ दूंगा, कब्जा दे दूंगा, तो इसको पाबंद कर देंगे भाई तू वहाँ पर नहीं जा। यानी कि आपके जो ज़मीन का मुकदमा है, देखो ए के बारे में एक बात बताता हूँ मैं। एक जो व्यक्ति होता है, गरीब व्यक्ति होता है, जो पैसे लेने उधार जाता है, उसको जो धनाढ्य व्यक्ति होते हैं उनका हर जगह चलती है क्योंकि उनके पास पैसा है, तो वो बार बार ए को दबाते रहते हैं, चाहे वो पुलिस के जरिए दबाए, चाहे राजनीति में दबाएं या किसी अन्य माध्यम से दबाएं, लोग भी इसके पक्ष में बोलेंगे क्योंकि इसके पास पैसा है। तो आपके पास एक चीज़ होनी चाहिए जिससे आप इससे हार नहीं मानोगे, समझे ना। अगर वो चीज़ आपके पास नहीं है, क्या सर पैसा तो हमारे पास नहीं है, मैं पैसे के लिए नहीं बोल रहा हूँ, वो चीज़ है आपके पास हिम्मत। अगर आपके पास हिम्मत है लड़ने की कि मैं हार नहीं मानूंगा, ज़मीन नहीं जाने दूंगा, मुकदमा लड़ता रहूंगा, भले मजदूरी करूंगा, मजदूरी जो पैसा आएगा वो लगूंगा, मगर हिम्मत नहीं हारूंगा। आप अगर हिम्मत नहीं हारेंगे तो बे भी एक दिन टूट जाते हैं, क्योंकि जो धोखेबाज होते हैं उनके पास ज़्यादा हिम्मत नहीं होती, उनके पास दम नहीं होता, सिर्फ वो बातें करते हैं। आप लड़िए सच्चाई के लिए तो निश्चित रूप से आपकी जीत होगी। आपकी लड़ाई में मैं आपका सहायक बन सकता हूं। मेरे दिए गए नंबर पर आप मुझसे सलाह ले सकते हो। तो मैं हूं उदयपुर से एडवोकेट Mukesh Kumar gopawat. इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें। Thank you.